नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका RAKSHAM TECH में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Dahua PC software smart PSS में DEVICE को कैसे ऐड किया जाता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें DEVICE पे क्लिक करना है। इसके अलावा फ्रेंड्स, हम मेन मेनू में जाकर भी DEVICE पर क्लिक करके इस फोल्डर में आ सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ DEVICE ऐड करने का मतलब है कि अपने cctv DVR को, आपका जो Dahua का cctv DVR है, उसे इस सॉफ्टवेयर के थ्रू कॉन्फ़िगर करना ताकि आप अपने cctv कैमराज को लाइव अपने laptop या pc पर देख पाएँ। फ्रेंड्स, DEVICE का फोल्डर कुछ इस तरह से होगा जैसे कि आप इस वक्त स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पे हमें ऐड पे क्लिक करना है DVR को ऐड करने के लिए। सबसे पहले हमें यहाँ DEVICE का नाम डालना है कि DEVICE का नाम क्या है। यहाँ पे आप कोई भी नाम डाल सकते हैं। सेकंड है फ्रेंड्स, मेथड ऑफ ऐड, किस मेथड के थ्रू आप DVR को यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, अपने DEVICE को ऐड कर सकते हैं। आईपी एड्रेस और या फिर सीरियल नंबर के थ्रू, दो ही तरीके हैं कि आप अपने DEVICE को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर सीरियल नंबर को सिलेक्ट किया है, ओके। उसके बाद में फ्रेंड्स ग्रुप नेम है, ग्रुप नेम को मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ। इसके अलावा फ्रेंड्स सीरियल नंबर में मैं अपने DEVICE का या फिर DVR कहिए उसका सीरियल नंबर यहाँ पे फिलअप कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, इसके बाद में आपको यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। ये यूज़र नेम पासवर्ड वही होना चाहिए जो कि आप अपने DVR में यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर कंप्लीट इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद हमें ऐड पर क्लिक करना है। इस वीडियो से रिलेटेड या फिर cctv से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपके पास है तो आप हमें कमेंट्स में पूछ सकते हैं। We will definitely reply to you as soon as possible. अब फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इंफॉर्मेशन कंप्लीट कर दी है और इसे ऐड पे क्लिक कर दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन स्टेटस जो है ऑफलाइन आ रहा है। हमें कुछ देर वेट करना है, ये बहुत जल्द ही ऑनलाइन हो जाता है अगर आपका DVR जो है ऑनलाइन है तो। फ्रेंड्स, DEVICE के ऑनलाइन होने के बाद या फिर ग्रीन सिग्नल आने के बाद आप लाइव व्यू पे आ जाइए। आप अपने cctv camera लाइव अपने laptop या pc पर smart pss के थ्रू देख सकते हैं। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.